Good evening all of you. तो चलिए आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं phenol चैप्टर को, ठीक है। हम लोग alcohol phenol ether चैप्टर को स्टार्ट किए थे, जहाँ पे हम लोग अल्कोहल पार्ट को पूरा खत्म कर चुके हैं, चाहे उसका मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन हो, चाहे उसका फिजिकल प्रॉपर्टी हो, चाहे उसका केमिकल प्रॉपर्टी हो, सभी को हम लोग एक एक करके डिस्कस किए हुए हैं। आज जो हम लोग सेशन है उसमें हम लोग देखेंगे phenol चैप्टर का। तो phenol चैप्टर का उसी जो इससे पहले जो लेक्चर्स था उसमें हम लोग कवर कर चुके थे कि इसका इंट्रोडक्शन पार्ट्स कि कैसे क्या इसको बोलते हैं, फिर उसका हम लोग नोमेनक्लेचर वगैरह जितना भी था सारा कुछ हम लोग कवर कर चुके थे। आज जो हम लोग बात करेंगे वो methods of preparation of phenol देखेंगे, जो कि बहुत ही आसान, सिर्फ हम लोग दो रिएक्शंस को पढ़ते हैं, लेकिन आपको एक एक्स्ट्रा पढ़ा देंगे, मतलब बता दे रहे हैं, ये, ये हम लोग को कभी कभी देखने को मिल जाता था। अगर ऐसा रिएक्शन देखने को मिले तो वहाँ पर हम लोग को घबराना नहीं। तो चलिए सेशन में हम लोग लेट नहीं करते, इसको आगे लेकर के चलते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं methods of preparation of phenol, जिसमें से पहला जो है ये सारे रिएक्शंस हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, बस उसी को हम लोग दोहरा रहे हैं। पहले ही आपको बताया था कि अगर haloalkane haloarene chapter complete है, अच्छा तरीके से उसको मजबूत कर लेते हो तो आगे चल करके उतना परेशानी नहीं झेलना पड़ता है, चाहे वो अल्कोहल चैप्टर हो, चाहे वो हम लोग को एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड हो, चाहे वो अमीन्स चैप्टर हो। तो हम लोग को एक दूसरे से क्या होता है, कनेक्ट कराता है सारा कुछ। तो हम लोग अगर फर्स्ट चैप्टर को अच्छा से पढ़ लेते हैं तो आगे हम लोग को उतना परेशानी सहने की जरूरत नहीं होगा। अब यहाँ पर देखो क्या है, सबसे पहले हम लोग प्रिपरेशन करेंगे बेंजीन डायजोनियम साल्ट से। कैसे करेंगे, तो जब बेंजीन डायजोनियम साल्ट में अगर हम लोग स्टीम डाल देते हैं या फिर वाटर डाल देते हैं, आप लोग को बताया गया था जो बेंजीन था, क्या चीज़ था, बेंजीन। बेंजीन से हम लोग घोल करके जैसे कि नाइट्रोबेंजीन ये सब आता था, एनिलिन आता था, डायजोनियम आता था, phenol आता था, और फिर से वापस कहाँ आते थे हम लोग, बेंजीन में। तो इस प्रोसेस में आप लोगों को बताया गया था कि जो हम लोग क्या चीज़ डायजोनियम साल्ट, डायजोनियम साल्ट यहाँ पे रहता था, उसमें जैसे स्टीम और भाप डालते थे तो हम लोग को क्या हो जाता था, phenol में वो कन्वर्ट हो जाता था। तो वहाँ से भी हम लोग पढ़ के बैठ चुके हैं कि कैसे हम लोग phenol का प्रिपरेशन करेंगे। तो चलो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, तो यहाँ पर जैसे स्टीम और वाटर हम लोग डालेंगे तो हम लोग को क्या बन जाएगा, phenol बन जाएगा। क्या बन जाएगा हम लोग को, phenol. यहाँ से हो जाएगा हम लोग को ओ एच। क्लियर है। चलो अब हम लोग यहाँ पर देखो क्या बनने वाला है। यहाँ पर चलोगे, अच्छा इसमें बोलोगे कि सर साइड प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो बना दो ना, एन टू बना दो, एच सी एल बना दो, तो साइड प्रोडक्ट से हम लोग को खैर लेना देना रहता नहीं है। चलो अब यहाँ पर देखो बाई हेलो बेंजीन, जब हम लोग हेलो बेंजीन में देखेंगे उसमें भी अगर हम लोग N A O H aqueous से अगर हम लोग क्या करते हैं रिएक्शंस करवाते हैं तो हम लोग को क्या होता है, डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है किसमें, phenol में। तो अगर हम लोग कोई भी हेलो अरीन ले लेते हैं उसमें अगर aqueous N A O H, aqueous K O H ये सब अगर हम लोग डालते हैं तो ये हम लोग को किसमें कन्वर्ट हो जाता है, phenol में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे ज़्यादा हम लोग को मुश्किल वाला रिएक्शंस है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसका साइड प्रोडक्ट लिखना चाहोगे तो क्या लिखोगे, एन ए सी एल लिखोगे। उसी प्रकार से देखो जब बेंजीन डायजोनियम साल्ट होता है उसमें जैसे हम लोग एन ए ओ एच के साथ रिएक्शंस करते हैं तो ये भी हम लोग को phenol बना करके तैयार कर देता है। तो हम लोग को बनेगा क्या चीज़, तो यहाँ पे हम लोग को बन जाएगा ओ एच और बगल में हम लोग को क्या बन जाएगा, तो हम लोग को बन जाएगा यहाँ से एन ए सी एल और प्लस में क्या बन जाएगा हम लोग को एन टू गैस निकल जाएगा। तो ये हम लोग को केमिकल रिएक्शंस, बस हम लोग को इतना ही पढ़ना है phenol चैप्टर में, इसके अलावा नहीं पढ़ना है, हम लोग को रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो हम लोग को इसी से काम बन जाएगा। हम लोग देखें इसका मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन की क्या पढ़ना था, कैसे इसका प्रिपरेशन करेंगे। तो हम लोग को पता है कि ऑर्गेनिक CHEMISTRY पढ़ने का चार तरीका, सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन, उसके बाद देखते हैं उसका मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, फिर देखते हैं क्या चीज़ हम लोग देखते हैं उसका फिजिकल प्रॉपर्टी और chemical property. तो उसका मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन भी हम लोग खत्म कर लिए। अब देखेंगे उसका क्या होता है फिजिकल प्रॉपर्टी और क्या होता है उसका chemical property. चलिए इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, या तो फिर आप नोट से लेकर के बना सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसका फिजिकल प्रॉपर्टी कि क्या होता है फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ phenol. तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं उसका फिजिकल स्टेट, कि आखिर वो किस अवस्था में पाया जाता है। तो सबसे पहले देखो जो प्योर phenol होता है वो किस फॉर्म में रहता है, लिक्विड फॉर्म में रहता है, उसका कोई भी कलर देखने को नहीं मिलता है, मतलब वो कलरलेस लिक्विड होता है। उसके बाद बात करते हैं उसका बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है phenol का वो बहुत ही ज़्यादा होता है किसके कंपेयर में। तो जो भी हम लोग एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन ले लो या तो फिर haloarene ले लो, तो वो सभी से क्या होता है इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा होता है। और बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होने के पीछे रीजन क्या होता है, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पे फॉर्मेशन होता है phenol phenol के बीच में। होता क्या है समझते जाइएगा, ठीक है। जैसे मान के चलो यहाँ पर हम लोग को phenol है, क्लियर है। उसी प्रकार से हम लोग को और भी ज़्यादा हम लोग को phenol देखने को मिलेगा। जैसे मान के चलो हम लोग ले लेते हैं एग्जाम्पल ऐसा, ठीक है, यहाँ पर O, यहाँ पर H, ये भी तो phenol है। अब ये जो हाइड्रोजन होता है वो phenol में क्या होता है, ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के बीच में आ जाता है, तो इसके वजह से यहाँ पे किस चीज़ का फॉर्मेशन हो जाता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का। तो यहाँ पर देखते हैं phenol phenol के बीच में हम लोग को क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का निर्माण होता है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़ा रहता है। तो इसको तोड़ने के लिए हम लोग को ज़्यादा बॉयल करना पड़ेगा, इसलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। उसी प्रकार हम लोग अब इसका बात करते हैं सॉल्युबिलिटी का। किसका बात करते हैं हम लोग, सॉल्युबिलिटी। तो इसका सॉल्युबिलिटी जो होता है वो वाटर में भी सॉल्युबल होता है, साथ ही साथ ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में भी क्या होता है, सॉल्युबल होता है। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में तो नॉर्मल था कि हो ही जाएगा टॉल्विन वगैरह इस सब में, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि ये वाटर में क्यों डिजोल्व होगा, इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर बनता है क्या चीज़, वाटर और phenol का एग्जाम्पल अगर लोगे, जैसे ये phenol हो गया, हम लोग वाटर ले लेते हैं, तो ये वाटर के साथ क्या बना लेता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना लेता है। क्या बना लेगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है, इधर भी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और यहाँ पर हो जाएगा पॉजिटिव। तो यहाँ पे देख रहे हो हाइड्रोजन दो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के बीच में आ जाता है, तो इसलिए वहाँ पे बॉन्ड कैसे बनाता है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और जहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग अपने में बना लेती है, इसमें क्या हो जाएगा, खोल के रख लेगा। और साथ ही साथ इसी प्रकार से ऑर्गेनिक सॉल्वेंट जितने भी होते हैं उनमें भी क्या हो जाते हैं, ये सॉल्यूबल हो जाते हैं। क्लियर है। तो अभी तक हम लोग बात की इसका फिजिकल प्रॉपर्टी और क्या बात की मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। अब आते हैं इसका ओरिजिनल चीज में, जहां पे हम लोग ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है phenol चैप्टर से। वो क्या है हम लोग को इसका chemical property, कि अब phenol को किसके किसके साथ हम लोग रिएक्शंस करवाएंगे, तो उसके साथ रिएक्शंस करने के बाद प्रोडक्ट क्या बनाएगा। तो चलो इसको स्क्रीनशॉट ले लो या तो फिर नोट्स में लिखा हुआ है उसको देख करके लिख लेना।
अब चलते हैं इसका केमिकल प्रॉपर्टीज़ में। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ में सबसे पहले देखते हैं इसका केमिकल बिहेवियर कि कैसा होता है phenol का। तो इसका जब केमिकल बिहेवियर देखते हैं तो ये हम लोग को एसिडिक देखा, देखने को मिलता है। कैसा मिलता है? एसिडिक। अब एसिडिक का मतलब ये होता है कि जो H प्लस यहाँ पे रिमूव कर सके, डोनेट कर सके। तो यहाँ पर देखो होता क्या, जो H प्लस को फर्निश करेगा वो सारे हम लोग क्या कहलाते हैं, एसिड कहलाते हैं। तो जैसे देखो ये phenol करता कैसे है, जैसे यहाँ पर phenol लेते हैं, यहाँ पर O, यहाँ पर H, तो ये हाइड्रोजन क्या होता है यहाँ पे रिमूव होता है। रिमूव होने के बाद देखो हम लोग को बंद किया जाता है, तो यहाँ पर हम लोग को फिनोक्साइड आयन बन जाता है, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पर बन जाता है H प्लस. अब ये हम लोग को देख रहे हैं कि ये कैसा कैरेक्टर देखने को मिलता है, एसिडिक कैरेक्टर देखने को मिलता है। तो यहाँ से हम लोग समझ गए कि जो phenol होता है वो phenol एक एसिड माना जाता है यहाँ पे, क्लियर है, क्योंकि ये H प्लस फर्निश करता है। अब यहाँ पर हम लोग एक ऑर्डर पढ़ना होता है, एसिडिक ऑर्डर। तो एसिडिक ऑर्डर यहाँ पर देखते हैं कि किसके किसके बीच में ये लाई करता है। जैसे कि हम लोग लेते हैं phenol, हम लोग लेते हैं वाटर और हम लोग ले लेते हैं अल्कोहल। अब तीनों में से कंपेयर करने के लिए बोल देता है कि बताओ कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा। तो आप लोग को पहले भी बता चुके हैं कि एसिडिक वही सबसे ज़्यादा स्टेबल हो पाता है जो हम लोग को क्या करे, नेगेटिव को, मतलब जो कंजुगेट बेस होता है उसको स्टेबल ज़्यादा कर सके। जैसे कि हम लोग वहाँ पे अल्कोहल चैप्टर में भी पढ़े हुए थे। तो यहाँ से जैसे ये हम लोग को कंजुगेट बेस, ये हम लोग को क्या है, कंजुगेट बेस है, ये ये हम लोग को क्या कहलाता है, कंजुगेट बेस। अब जो भी कंजुगेट मतलब जो नेगेटिव पार्ट होता है वो जितना ज़्यादा स्टेबल होगा वो उतना ही ज़्यादा हम लोग को क्या होगा, एसिडिक भी कहलाएगा। इसका मतलब अब यहाँ पर तीनों का एग्जाम्पल लेना पड़ेगा क्योंकि हम लोग कंपेयर करें phenol, वाटर और अल्कोहल में। तो हम लोग यहाँ पे समझते हैं एक एक करके। जैसे यहाँ पे phenol लेते हैं तो phenol वाला से जो हम लोग को मिलता है वो फिनोक्साइड आयन मिलता है, मतलब ये मिलता है। अब ये जो यहाँ पे इस तरह से जो हम लोग दिखाते हैं, ये ऐसा ना हो करके हम लोग कैसा दिखा देंगे, ऐसा, ताकि हम लोग रेजोनेंस को समझ सके। उसके बाद देखो जो हम लोग को वाटर होता है, वाटर में तो हम लोग को O और यहाँ पर H, इसके ऊपर माइनस, बस ये रहेगा। फिर हम लोग अल्कोहल वाला लोगे तो यहाँ पर क्या रहता है, R, यहाँ पर हो जाता है O माइनस। अब यहाँ पे देखते हैं कि नेगेटिव पार्ट को सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन कर पा रहा है। तो नेगेटिव पार्ट को स्टेबल वही करेगा जो अपने तरफ उसको खींच सके, मतलब नेगेटिव चार्ज उसको ऊपर ख़त्म कर सके, कम कर सके, रिड्यूस कर सके। अब यहाँ पर जिसके पास सबसे ज़्यादा रिड्यूस हो रहा होगा उसका नेगेटिव पार्ट वो उतना ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल। और जो कंपाउंड का कंजुगेट बेस जो उतना ज़्यादा स्टेबल होगा वो उतना ही ज़्यादा क्या होता है, एसिडिक होता है। तो यहाँ पर देखो जब भी कार्बन आ जाता है या फिर हाइड्रोजन आता है, इन लोग प्लस आई इफेक्ट शो करता है, और प्लस आई इफेक्ट करेगा तो इन लोग क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है, ना कि खींचने का।
अब इन लोग क्या कर रहा है कि ये इसके ऊपर फिर से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसके पास पहले से ऑलरेडी क्या है, नेगेटिव चार्ज है, तो ये नेगेटिव चार्ज को क्या कर रहा है, उसका डेंसिटी को बढ़ा रहा है और इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बढ़ा रहा है, तो इसका मतलब ये अनस्टेबल होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जिसके पास जितना ज़्यादा चार्ज होगा वो उतना ही अनस्टेबल देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये और भी ज़्यादा अनस्टेबल, उसके बाद ये अनस्टेबल होगा, क्योंकि हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं जो हाइड्रोजन और कार्बन के बीच में देखते हैं इंडक्टिव इफेक्ट, तो सबसे ज़्यादा कौन लगाता है, कार्बन लगाता है, उससे कम कौन लगाता है, हाइड्रोजन लगाता है। तो इसका मतलब ये दोनों में से देखेगा तो इसमें नेगेटिव पार्ट और भी ज़्यादा बढ़ जा रहा है इसके कंपेयर में, ये तो हम लोग को कम ही करेगा क्योंकि हाइड्रोजन उतना डोनेट नहीं कर पाता है, तो ये ज़्यादा अनस्टेबल, उसके बाद ये अनस्टेबल। अभी इसके बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं। अब ये नेगेटिव क्या होता है, आप लोग को रेजोनेंस का कहानी पहले से पता होगा, तो ये हम लोग को क्या होता है, रेजोनेंस होते रहता है। मतलब नेगेटिव पार्ट यहाँ पे डबल बॉन्ड बना जाएगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये वाला यहाँ आ जाएगा, ये वाला यहाँ आ जाएगा, तो ये रेजोनेंस करते जाता है। जैसे कि इसका अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को हम यहाँ पे बताना चाहें तो देख सकते हैं कैसा बनेगा। सो जैसे कि देखो यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बन जाएगा, ये वाला इधर चल जाएगा तो इसके पास नेगेटिव हो जाएगा, बाकी ये सब तो ठीक ही था। ये वाला यहाँ जाएगा, ये वाला फिर से यहाँ पे आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग को पता ही है कि फिर से ये डबल बॉन्ड बनाएगा, ये वाला यहाँ जाएगा, फिर ये वाला यहाँ आ जाएगा। तो वो नेगेटिव पार्ट को क्या कर रहा है, खत्म नहीं कर रहा है, लेकिन उसको क्या कर रहा है, पूरा रिड्यूस कर दे रहा है, उसके पास उतना बोझ रहने नहीं दे रहा है। यहाँ पर ऑक्सीजन के पास था, अभी कार्बन के पास आ गया, फिर इस कार्बन के पास, फिर इस कार्बन के पास, लेकिन वहाँ पर कोई बांटने वाला नहीं था, चाहे वो हम लोग अल्कोहल के केस में देख लो या फिर वहाँ पे हम लोग वाटर का केस को देखते हैं। तो इसलिए हम लोग देखते हैं कि जो phenol वाला जो अगर एसिडिक कैरेक्टर को देखा जाए तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि उसका जो कंजुगेट बेस होता है वो मोर स्टेबल होता है। किसके कारण? तो वहाँ पे देखते हैं रेजोनेंस होते रहता है, रेजोनेंस होता है तो वहाँ पे उसको और भी ज़्यादा स्टेबल कर लेता है, उसका नेगेटिव पार्ट को दूसरी जगह बांट देता है, तो उसमें हल्का हो जाता है, बोझ उसका हल्का हो जाता है। लेकिन वही हम लोग लेते थे वाटर वाला में, तो वाटर वाला में क्या होता था, एच प्लस तो दे ही रहा है अभी भी, अरे एच जो है वो इंडक्टिव इफेक्ट अभी भी दे रहा है, तो उसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को लगातार वो भी बढ़ा रहा है। और कार्बन है तो कार्बन वाला भी क्या कर रहा था, बढ़ा रहा था, वो ज़्यादा कंपेयर में किसका, वाटर वाला से। तो इसलिए हम लोग देखते हैं कि सबसे ज़्यादा जो स्टेबल होता है वो phenol होता है, उसके बाद देखते हैं वाटर होता है, उसके बाद हम लोग को किसका होता है, अल्कोहल का। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि जो एसिडिक कैरेक्टर होगा या फिर एसिडिक ऑर्डर वो phenol का ज़्यादा होगा, उसके बाद वाटर, उसके बाद अल्कोहल। तो अगर कोई पूछ दे कि बताओ इनमें से तीनों में से कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, तो हम लोग क्या बोलेंगे, हम लोग बोलेंगे phenol. उसके बाद बोलेगा सबसे कम कौन हम लोग को एसिडिक होगा, तो कौन होगा, अल्कोहल। तो ये सब चीज़ हम लोग को जानना था, इसका क्या चाहिए, एसिडिक कैरेक्टर। चलो तो ये सब जो भी है वो नोट्स में लिखा गया है, उसको हूबहू उसको उतार लीजिएगा, ठीक है। अब देखते हैं इसका केमिकल प्रॉपर्टी एक एक करके रिएक्शन करवा करके देखते हैं। तो देखो अब phenol जो है, phenol अगर हम लोग को मेटल के साथ या तो फिर अल्कलाइन solution के साथ रिएक्शन करता है तो क्या क्या हम लोग को प्रोडक्ट बनाएगा। तो कभी भी याद रखिएगा कि अगर हम लोग यहाँ पे phenol ले लेते हैं, क्लियर है, तो अगर phenol में जैसे हम लोग मेटल जैसे कि सोडियम डाल देते हैं तो सोडियम क्या होता है, इसका मैकेनिज्म के थ्रू चलते तो हम लोग को और भी बेहतर यहाँ पे समझ में आता है। खैर अभी हम लोग को समझना नहीं है मैकेनिज्म, हम लोग को पूछा नहीं जाता मैकेनिज्म, तो हम लोग इसको डायरेक्ट मेथड से क्या करेंगे, याद रखेंगे। जब भी हम लोग सोडियम के साथ करते हैं तो ये हाइड्रोजन को यहाँ पे रिमूव करता है और सोडियम जाकर के वहाँ पे क्या करता है, उसको बैलेंस करता है, और यहाँ से हाइड्रोजन का रिमूवल होता है। जैसे कि यहाँ पर हम लोग को क्या था, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के ऊपर जाएगा नेगेटिव चार्ज क्योंकि यहाँ पे H प्लस डोनेट करता है, तो यहाँ पे बैलेंस करने के लिए कौन आ जाएगा, Na प्लस आ जाएगा। क्लियर है। अब ये प्रोडक्ट जो बनता है वो हम लोग को दो गो बनता है, तो उसी प्रकार से phenol को भी कितना लेना पड़ता है, दो गो, सोडियम को भी कितना लेना पड़ता है, दो गो। तब यहाँ से हाइड्रोजन एक बार लेते हैं सोडियम तो वहाँ से एक गो H प्लस वहाँ पे डोनेट करता है, तो हम लोग को दो गो H प्लस निकालेंगे तभी हम लोग को मिल करके वो आपस में क्या बना देगा, H2 गैस बना देगा। तो ये हम लोग को यहाँ पे H2 गैस निकलता है वो हम लोग को ऊपर उड़ जाता है। तो ये होता है उसका केमिकल प्रॉपर्टी। सिर्फ हम लोग को ये याद रखना है कि कभी भी phenol हम लोग को सोडियम के साथ रिएक्शन करेगा तो वो वहाँ पर जाकर क्या करेगा, फिनोक्साइड आयन बनाएगा। क्या बनाएगा, फिनोक्साइड आयन। उसी प्रकार से हम लोग देखते हैं कि अगर ले लेते हैं हम लोग phenol, क्या ले लेते हैं, phenol, और इसमें अगर हम लोग अल्कली मतलब अल्कलाइन solution डाल लेते हैं, जैसे कि अल्कली हाइड्रोक्साइड कुछ भी ले लो, जैसे मान के चलो अल्कली बेस में कि हम लोग ले लेते हैं NaOH ले लेते हैं या फिर हम लोग KOH ले लेते हैं, अरे तो कुछ भी ले लो ना यहाँ पे अल्कलाइन solution या फिर अल्कली बेस। तो यहाँ पर जैसे मान के चलो NaOH ले लेते हैं, तो यहाँ पर भी उसी तरह से करेगा, ये सोडियम जाकर के यहाँ पे बैठ जाएगा, बाकी वहाँ से हम लोग को साइड प्रोडक्ट निकल जाएगा। देखो क्या होगा, यहाँ पर जाकर के जान रहे हैं कि वो भी फिनोक्साइड आयन ही बनाएगा, मतलब ऐसा हो गया। यहाँ पे कौन बैलेंस करने के लिए जाएगा, Na प्लस। यहाँ पे एक ही मोल लेंगे इसलिए क्योंकि यहाँ पे H प्लस रिमूव नहीं होगा, यहाँ पे H प्लस जैसे जाएगा तो OH माइनस उसको लेकर के बाहर क्या निकाल देगा, वाटर निकाल देगा। क्या चीज निकाल देगा, वाटर। तो हम लोग को एक ही मोल यहाँ पर लेने से काम बन जाएगा, लेकिन जब मेटल के साथ करते हैं तो वहाँ पे दो मोल लेने की जरूरत होता है, क्योंकि वहाँ पे रिमूव हम लोग को क्या होता है, H2, क्या चाहिए होता है, H2। तो ये हम लोग को डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शन हो गया, और ये हम लोग को क्या हो गया, मतलब कि हाँ ठीक है। उसके बाद ये हम लोग को क्या है, डिहाइड्रेशन रिएक्शन। ये हम लोग को डिहाइड्रोजिनेशन कहने मतलब हाइड्रोजन का रिमूव करवाना, और यहाँ पे हम लोग वाटर का क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। तो वाटर का रिमूव होना हम लोग क्या करते हैं, डी, हम लोग जब इसमें हम लोग देखते हैं हाइड्रोजन का तो हम लोग बोलते हैं डिहाइड्रोजिनेशन। क्लियर है। उसके बाद जब यहाँ पे देखते हैं वाटर का रिमूवल तो हम लोग बोलते हैं डिहाइड्रेशन। हाइड्रेशन मतलब वाटर के साथ रिएक्शन करवाना, और वाटर अगर रिमूव हो रहा है, निकल रहा है, तो क्या बोलते हैं, डिहाइड्रेशन बोलते हैं। तो ये रिएक्शन हम लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सारा कुछ हम लोग को याद होना चाहिए, ठीक है। चलो ये सारा कुछ नोट्स में लिखा हुआ रहेगा, ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलो बहुत ही आसान आसान रिएक्शन है, ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इजिली है सारा कुछ, समझते जाइएगा। अब ये देखो phenol के साथ जब phenol में हम लोग जिंक डस्ट डालते हैं तो क्या बनाता है बताओ। जो हेलो एल्केन चैप्टर में जो बताया था कि गोल गोल से बेंजीन से फिर से बेंजीन माना, तो वहाँ पर भी बताया था कि जब phenol आता है डायजोनियम से हम लोग phenol बदलते हैं वाटर ही सब डाल करके, फिर phenol बनता था, तो फिर उसमें जिंक डस्ट जैसे डालते थे तो हम लोग को क्या बन जाता था, बेंजीन बन जाता था। तो यहाँ पर भी तो वही चीज़ बनेगा कि जब हम लोग क्या कर दो, phenol ले लो और वो phenol में क्या कर दो, जिंक डस्ट डाल दो। क्या चीज डाल दो, जिंक डस्ट, या फिर कभी कभी सिर्फ जिंक जिंक लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। तो जब भी डालते थे हम लोग को बेंजीन में बना देता है, क्या चीज बना देता है, बेंजीन। तो ये हम लोग को कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे ज़्यादा हम लोग को सोचने समझने की जरूरत नहीं है। अब आगे देखो, इसमें जब हम लोग रिएक्शंस करवाते हैं पी सी एल फाइव या फिर पी सी एल थ्री या फिर किसके साथ, एस ओ सी एल टू के साथ, तो हम लोग को क्या बनाता है, तो हम लोग को पता है कि जब भी हम लोग phenol ले लेते हैं इसमें या तो फिर सभी को लिख देते हैं एक साथ, ठीक है, कि यहाँ पर या तो फिर पी सी एल थ्री डाल दो या फिर यहाँ पर पी सी एल फाइव डाल दो या तो फिर क्या डाल दो, एस ओ सी एल टू। तो देखो हम लोग को क्या प्रोडक्ट बनाता है, तो यहाँ से हम लोग को हेलो अरीन बना देगा। क्या चीज बना देगा, हेलो अरीन। सी एल है तो यहाँ पे क्या जोड़ देगा, सी एल। क्लियर है। तो ये चीज बनाता है साइड प्रोडक्ट। आपको पता ही है कि जब हम लोग पी सी एल थ्री लेते हैं तो क्या चीज बनाता है, H three P O three बनाता है। उस तरह पी सी एल फाइव बना देगा, वहाँ पे एच सी एल बनाता है और हम लोग देखते हैं एस ओ टू मतलब कि एच सी एल बनाएगा और हम लोग को पी ओ सी एल थ्री बना देगा। उसके बाद एस ओ सी एल टू के साथ करोगे तो वहाँ पे एस ओ टू गैस बनाता था और क्या बनाता था हम लोग को एच सी एल बनाता है, उड़ जाता है वो सारा कुछ। ये सारा कुछ हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। अब देखो रिएक्शन विथ निकेल या फिर उसके साथ हम लोग को हाइड्रोजन दिया रहेगा, निकेल के प्रेजेंस में या फिर प्लेटिनम ये सब हम लोग को डाल देगा। तो ये हम लोग को क्या होता है, कैटालिस्ट का यूज करता है जो कि हम लोग को रिड्यूस कर देता है, बहुत ही भयानक, बहुत ही भयानक कहने का मतलब इसके पास जहां जहां डबल बॉन्ड दिखाई देगा सभी को तोड़ देता है और उस सभी के पास क्या लगा देता है, हाइड्रोजन। तो यहाँ पर देखो phenol को अच्छा से बना लो स्ट्रक्चर्स, कहने का मतलब जो डबल बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड को पूरा दिखा दो। तो ये हम लोग को क्या होता है, स्ट्रक्चर्स होता है किसका, phenol का। अब इसमें जैसे हम लोग डाल देंगे यहाँ पर ना निकेल और एच टू, तो ये होता क्या है, सभी को ब्रेक कर देगा, इसको भी, इसको भी, इसको भी, और सभी के पास क्या लगा देगा, हाइड्रोजन। तो यहाँ पर जो हम लोग को बेंजीन था वो बेंजीन अब ना होकर के हम लोग को क्या हो जाएगा, साइक्लोहेक्सेन हो जाएगा। तो ये चीज़ का हम लोग को क्या होता है, फॉर्मेशन ये करेगा। कितना आसान था, बहुत आसान था। तो यही इतना ही हम लोग को केमिकल प्रॉपर्टीज में पढ़ना था। एक और केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ना है तो वो आपको पता है कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस ऑन कहाँ पे, तो हम लोग देखेंगे phenol में कहाँ कहाँ पोजीशन पे वो करेगा। तो चलो इतना पहले स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद हम आगे बात करते हैं, बहुत ही आसान है, समझते जाइएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये हेलो मतलब कि जो हेलो अरीन का कंसेप्ट जो हम लोग देख चुके थे उसी प्रकार से हम लोग को क्या दिखेगा यहाँ पे, phenol. phenol के पास यहाँ पे देखते हैं तो हम लोग को दो गो लोन पेयर दिखाई देता है। ये लोन पेयर तुरंत यहाँ पे डोनेट करता है, ये वाला यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे क्या बना देगा, नेगेटिव चार्ज। फिर यहाँ से नेगेटिव चार्ज यहाँ पे जाएगा, फिर ये जाएगा यहाँ पर, तो नेगेटिव चार्ज कहाँ बनेगा, पारा पोजीशन। फिर ये यहाँ पे जाएगा, उसके बाद ये वाला डबल बॉन्ड फिर यहाँ पे टूट करके यहाँ पर आ जाएगा क्या, नेगेटिव। तो कुल मिलाकर के हम लोग देख रहे हैं कि जैसे हेलो अरीन काम करता था कि नेगेटिव पार्ट कहाँ कहाँ देता था, ऑर्थो पोजीशन और पारा पोजीशन। तो यहाँ से हम लोग को समझ में आ गया कि ये जो phenol है वो ऑर्थो और पारा हम लोग को क्या है, डायरेक्टिंग है। यहाँ पर जो हम लोग को आएगा ऐड होने के लिए वो कौन आएगा, जो गरीब रहेगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोग को नेगेटिव चार्ज आ जा रहा है। नेगेटिव चार्ज करने का मतलब ये जो phenol है वो ऑर्थो और पारा पोजीशन को क्या कर दे रहा है, अमीर कर दे रहा है। तो वहां पर जुड़ने कौन आएगा, गरीब वाला, और गरीब वाला को क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो यहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रोफाइल आकर के क्या होगा, जुड़ेगा।
तो इलेक्ट्रोफाइल हो आकर के जुड़ेगा तो हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस में कौन कौन सा चीज होता है। तो हम लोग देखते थे पांच को रिएक्शंस। अब क्या क्या होता है, सबसे पहले देखते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस ऑन किसमें, phenol में। तो मान के चलो यहाँ पर हम लोग लेते हैं हेलोजिनेशन रिएक्शंस। कैसे करते हैं हम लोग, एक्स टू। चलो एक एक करके लिखते जाते हैं, ठीक है। ये सारा कुछ यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं, नोट्स में पूरा बारीकी से लिखा गया है, यहाँ पे सिर्फ समझने पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। कंसेप्ट समझ में आ जाएगा, सारा कुछ हम लोग को क्लियर हो जाएगा। बाकी नोट्स में तो लिखा हुआ है, यहाँ पे एक एक करके कितना लगा मतलब लिखते रहेंगे, दिक्कत हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग देखते हैं हेलोजिनेशन रिएक्शन, सिर्फ फील करते जाइएगा, ठीक है, कि यहाँ पे हम लोग क्या करते थे। सो जैसे यहाँ पे phenol है, phenol में हम लोग क्या करेंगे, एक्स टू डाल देंगे, और यहाँ पर किसके प्रेजेंस में, तो यहाँ पे डालेंगे हम लोग अनहाइड्रस A L C L three, या तो फिर बहुत लोग यहाँ पे यूज करता है अनहाइड्रस F E C L three. घबराने की बात नहीं, कुछ भी डालोगे क्लियर हो जाएगा, कभी ये दिखेगा कभी ये दिखेगा। तो ये लोग क्या करता है, ये जो खींच करके रखता है मतलब एक्स माइनस को इसके पास गरीब करके, जैसे ये एक्स टू है, एक्स टू अभी नहीं दिखेगा, यहाँ पर हम लोग को एक्स प्लस बन जाता है। अब एक्स प्लस कहाँ कहाँ जुड़ेगा, या तो फिर ऑर्थो या तो फिर पारा पोजीशन, क्योंकि यहाँ पर क्या बनता है, नेगेटिव चार्ज। तो ये जाकर के हम लोग को जो प्रोडक्ट बनेगा वो दो को बना देगा। कहाँ कहाँ बनेगा, तो एक यहाँ पे ओ एच, यहाँ पर रह जाएगा तुम्हारा हेलोजन, जो भी हेलोजन यूज किया हुआ रहेगा, और एक हम लोग को बनेगा कहाँ पे, पारा पोजिशन पे, मतलब यहाँ पे ओ एच और यहाँ पर क्या हो जाएगा, हेलोजन। क्लियर है। अब बताइए ये दोनों मेजर कौन है, ऑब्वियस सी बात है, ये हम लोग को क्या बनेगा, मेजर बनेगा। चलो उसके बाद सेकंड जो हम लोग रिएक्शंस देखते हैं, मान के चलो यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन जो रिएक्शन कर रहा है वो नाइट्रेशन करना है। खैर अभी नाइट्रेशन को छोड़ते हैं, लास्ट में बताएंगे, अभी तुरंत तुरंत, तो उससे पहले हम लोग छोटा छोटा कर लेते हैं। जैसे आप लोग को पता है कि जब हम लोग लेते हैं सल्फोनेशन रिएक्शन, क्या करते हैं, सल्फोनेशन रिएक्शन। तो सल्फोनेशन रिएक्शन में क्या करना पड़ता था, तो यहाँ पर जैसे phenol है, phenol में हम लोग क्या डाल देते हैं, एच टू एस ओ फोर, वो भी कॉन्क में। तो कॉन्क H two S O four सिर्फ डालेंगे तो हम लोग को एस ओ थ्री एच हम लोग को जुड़ जाता था। तो ये कहाँ जुड़ेगा हम लोग को, तो ये हम लोग को जुड़ेगा या तो फिर ऑर्थो में या तो फिर हम लोग को कहाँ पे, पारा पोजीशन पे। तो यहाँ पर भी दो गो प्रोडक्ट बन करके हम लोग को क्या हो जाएगा, रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा ओ एच और यहाँ पर हम लोग को क्या हो जाएगा, एस ओ थ्री एच हो जाएगा। तो ये ऑब्वियस सी बात है, ये हम लोग को क्या बनेगा, मेजर बनेगा, और ये हम लोग को क्या बनेगा, माइनर बनेगा। क्यों ऐसा होता है, आप लोग को पता है, हिंड्रेंस वगैरह ये सब कहानी हम बता चुके हैं haloarene चैप्टर में। उसके बाद हम लोग थर्ड जो रिएक्शंस बात करने जा रहे हैं, यहाँ पर हम लोग फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शंस की बात करते हैं। तो फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शंस में जैसे कि असाइलेशन होता है और क्या होता है, अल्काइलेशन। मान के चलो असाइलेशन कर रहा है, ये मतलब अल्काइलेशन, तो अल्काइलेशन के लिए यहाँ पे क्या करते हैं, आर सी एल ले लेते थे और हम लोग क्या करते थे यहाँ पे anhydrous F E C L three या फिर A L C L three लेते हैं। तो यहाँ पे आर प्लस जाकर के एक बार ऑर्थो में जुड़ेगा, एक बार कहाँ जुड़ेगा, पारा पोजीशन। मतलब हम लोग को जो प्रोडक्ट बनने वाला है वो यहाँ पे क्या होगा, ओ एच, यहाँ पर एक बार आर जुड़ जाएगा और एक बार कहाँ जुड़ेगा हम लोग को, पारा पोजीशन, मतलब यहाँ पे ओ एच, ओ एच और यहाँ पर आर. ऑब्वियस सी बात है, ये हम लोग को क्या हो जाएगा, मेजर होगा। ये हम लोग को क्या बनेगा, मेजर, क्योंकि यहाँ पे दूर दूर में रहेंगे तो हिंड्रेंस थोड़ा कम रहेगा।
उसी तरह से हम लोग असाइलेशन का कहानी पढ़ते थे। किसका पढ़ते थे हम लोग? असाइलेशन। तो असाइलेशन में क्या करते थे, एसिड क्लोराइड के साथ हम लोग रिएक्शंस करवाते थे। जैसे कि यहाँ पर हम लोग को रह जाएगा R C double bond O, यहाँ पर सी एल, इसको कहाँ से, तो उसी प्रकार से anhydrous F E C L three के प्रेजेंस में तो हम लोग को क्या पकड़ेगा, ये हम लोग को गरीब करके आर ओ मतलब आर सी ओ प्लस हम लोग को देता था, जो कि जाकर के एक बार ऑर्थो में जुड़ता है, एक बार पारा पे। तो देखो यहाँ पे हम लोग को बनाता क्या है, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं ओ एच है, एक बार यहाँ पर जुड़ जाएगा सी कार्बन, यहाँ पे क्या रहेगा डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आर. एक बार जो प्रोडक्ट बनाएगा वो पारा पोजीशन पे हम लोग को बना करके रेडी कर देगा। तो यहाँ पर हो जाएगा ओ एच, यहाँ पर हो जाएगा कार्बन डबल बॉन्ड, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आर. तो ये और ऑब्वियस सी बात है, ये हम लोग को क्या बनेगा, मेजर बनेगा। चलो अब हम लोग को लास्ट जो हम बताने जा रहे थे नाइट्रेशन वाला, नाइट्रेशन वाला यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन क्या है अभी तुरंत बताने वाले हैं। जैसा आप सोचोगे वैसा बनेगा नहीं। phenol का केस में थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा, ठीक है। हम लोग देखने जा रहे हैं नाइट्रेशन। नाइट्रेशन रिएक्शंस में होता क्या है, तो आप लोग को पता है कि वहाँ पे NO2 का एडिशन होता है। और आप लोग को ये भी पता है कि सर haloareene के जैसा ही सेम अगर यहाँ पे रिएक्शन हो रहा है तो जो वहाँ पे नाइट्रेशन रिएक्शंस किया करते थे तो वहाँ पे क्या करते थे, तो कंसंट्रेटेड HNO3 use करते थे, साथ ही साथ कंसंट्रेटेड H2SO4 का यूज करते थे, तो वो ऑर्थो और पारा पोजीशन पे जाकर के ज्वाइंट हो जाता था। लेकिन वही रिएक्शन को सेम अगर यहाँ पर phenol के केस में करोगे तो देखो अभी क्या होने वाला है। अगर मान के चलो हम लोग यूज करते हैं यहाँ पर कि कॉन्क HNO3, अच्छा कभी कभी सिर्फ इतना ही लिखा रहेगा, लेकिन थोड़ा सा एसिडिक मीडियम और भी इसको बढ़ा देता है कॉन्क H2SO4 डाल करके, ठीक है। तो यहाँ पर देखो होता है क्या, यहाँ से हम लोग देखते थे NO2 जा करके जोड़ देते थे, तो हम लोग को देखो जो प्रोडक्ट पहले बनना चाहिए था वो क्या बनना चाहिए था, हम लोग को ऐसा बनना चाहिए था, या तो फिर इसका जो एक और जो प्रोडक्ट बनेगा वो हम लोग को क्या बनना था OH, और यहाँ पर क्या होता है NO2। लेकिन ये अगर हम लोग ये चीज़ यूज कर रहे हो तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। होगा गलत इसलिए क्योंकि जैसे हम लोग ये काम करने जाएंगे कि यहाँ पर phenol था, phenol में जैसे हम लोग यहाँ पे डाल देंगे कॉन्क H2SO4, क्या डाल देंगे कॉन्क H2SO4, तो ये हम लोग को ऑर्थो और पारा पोजीशन पे अलग अलग ना बना करके ये क्या करेगा, ऑर्थो पोजीशन पे भी NO2 लगा देगा, पारा पोजीशन पे भी NO2 लगा देता है, और यहाँ पर भी क्या लगा देता है NO2। तो ये चीज़ हम लोग को पिक्रिक एसिड कहलाता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पिक्रिक एसिड बोलते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पिक्रिक एसिड। तो ये पिक्रिक एसिड का फॉर्मेशन कर देता है जब हम लोग, ओह यहाँ पे कॉन्क H2SO4 नहीं, यहाँ पर हम लोग को क्या डालना पड़ेगा HNO3। साथ ही साथ आपको डालना है तो डाल सकते हैं यहाँ पर कि कॉन्क H2SO4। Clear है। तो ये होता है केमिकल रिएक्शंस, यहाँ से हम लोग को बनता क्या है, पिक्रिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। क्या बात समझ में आ गया? चलो अब रहा बात किस तरह अगर हम लोग ये चीज़ करना चाहे तो इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, तो आप लोग को याद रखना पड़ेगा हमेशा कि अगर हम लोग को सिर्फ ऑर्थो और पारा पोजीशन पे करना है, जैसे कि अभी हम लोग पढ़ रहे थे नाइट्रेशन रिएक्शन, तो नाइट्रेशन रिएक्शन में ऐसा नहीं कि सभी हम लोग को पढ़ना होता है, उसको पढ़ते थे या तो फिर ये वाला प्रोडक्ट बनता है या फिर ये वाला, तो उसी को बोलते थे नाइट्रेशन। तो अगर यही चीज़ हम लोग को बनाना है या फिर नाइट्रेशन कभी बोल भी देगा तो वहाँ पर हम लोग कॉन्क नहीं यूज करेंगे, बल्कि वहाँ पर क्या यूज करेंगे, डाइल्यूट एच एन ओ थ्री का यूज करेंगे। किसका करेंगे, H N O three dilute में। डाइल्यूट में लोगे तब ये प्रोडक्ट बनेगा, वही अगर कंसंट्रेटेड में लोगे तो हम लोग को क्या बन जाता है, ऐसा स्ट्रक्चर्स बन जाता है, जो कि हम लोग को ये दोनों का दोनों रिएक्शंस क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि बार बार स्टूडेंट जाकर के गलत करके ही आता है और मार्क्स कट जाता है और बोलता है कि मेरा रिएक्शन सही था जो कि गलत हो गया, गलत बना करके आए हो इसलिए वहाँ पे क्या होता है, गलत हो जाता है। तो हम लोग याद रखना है ये सब रिएजेंट में कि जब हम लोग डाइल्यूट का यूज करेंगे तो ये बनेगा और जब हम लोग कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री का यूज करेंगे तो वो ये हो जाएगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ हम लोग के एक्सेप्शनल टाइप से आ जाता है रिएक्शन तो उसको थोड़ा सा ध्यान से दे करके जाना पड़ता है, क्लियर है। चलो इसको नोट कर लो। चलो अब ये यहाँ पे दो नेमिंग रिएक्शन है जो कि दोनों का दोनों क्या है, इंपॉर्टेंट है। अब इतना ही हम लोग को पढ़ना है, उसके बाद हम लोग को phenol चैप्टर खत्म हो जाएगा। क्या है सो देखो, रैमर टैमन रिएक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें क्या होता है सो देखो, जब हम लोग क्लोरोफॉर्म, इसको क्या बोलते हैं, क्लोरोफॉर्म बोलते हैं। क्लोरोफॉर्म को पहचाने का मतलब या फिर जैसे हेलोफॉर्म, उसमें एक को कार्बन रहेगा, एक हाइड्रोजन रहेगा, बाकी तीन को क्या रहेगा, हेलोजन। अगर Cl रहा तो क्लोरीन है, इसीलिए बोलेंगे उसको क्लोरोफॉर्म। अगर Br रहेगा इसके जगह तो क्या बोलेंगे, ब्रोमोफॉर्म, आयो, आयोडीन रहता तो आयोडोफॉर्म बोलते हैं। तो यहाँ पर जब इसके साथ रिएक्शंस करवाते हैं तो देखो प्रोडक्ट क्या बनता है, तो हम लोग को बनता है सैलिसल्डिहाइड। अब यह होता क्या है, जैसे OH है, यहाँ पर हम लोग को क्या बन जाता है, एल्डिहाइड ऐड हो जाता है एक बार ऑर्थो में, और एक बार हम लोग को बनता है कहाँ पे, पारा पे। इसका हम मैकेनिज्म के थ्रू समझाते हैं, लेकिन अभी आप लोग का क्लास में इसका ज़रूरत नहीं है इसका मैकेनिज्म, तो इसलिए हम वहाँ पे इसके बेसिस पे समझा नहीं रहे, ये डायरेक्टली यहाँ पे समझ आना, क्योंकि हो सकता है जब कन्वर्जन आपको बता दे, इसका मैकेनिज्म बता दे, तो वहाँ पर आपको होगा क्या, थोड़ा सा कन्फ्यूजन टाइप से आपको लगेगा। हालांकि ये सब जो मैकेनिज्म, ये सब जो प्रोसेस होता है, ये सब हम लोग को ग्रेजुएशन में पढ़ना होता है, तो I S C में हम लोग को ज़रूरत नहीं है। तो इसको डायरेक्ट मेथड में याद रखिएगा कि रैमर टैमन रिएक्शन में हम लोग को इसको बोलते हैं सैलिसल्डिहाइड। क्या बोलते हैं, सैलिसल्डिहाइड। तो ये चीज़ का हम लोग को क्या होता है, फॉर्मेशन यहाँ पे करता है। यहाँ पे जो ऑर्थो वाला होता है यही हम लोग को मेजर बना देता है, और ये हम लोग को पारा वाला क्या हो जाता है, माइनर बना देता है। यहाँ पर इसलिए क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग का फॉर्मेशन होता है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग इसको बोलते हैं। क्लियर है। तो ये होता है हम लोग को रैमर टैमन रिएक्शन। और जो एक होता है कॉल्वेज रिएक्शन, ये क्या होता है, इसी प्रकार का प्रोडक्ट, बस यहाँ पे एल्डिहाइड जुड़ रहा है, इसके पास कार्बोक्सिलिक एसिड जुड़ जाता है। जैसे कि यहाँ पर क्या होता है सो देखो, तो यहाँ पर हम लोग को phenol है, इसके पास जो एल्डिहाइड जुड़ रहा था तो उसको बोलते हैं रैमर टैमन, और यहाँ पर अगर हम लोग को कार्बोक्सिलिक एसिड अगर बन जाता है तो इसको बोलते हैं सैलिसाइलिक एसिड। और यहाँ पर एक बार ऑर्थो में जुड़ेगा, एक बार कहाँ जुड़ेगा हम लोग को पारा पोजीशन पे, यहाँ पर ओ एच हो गया, यहाँ पर जुड़ जाएगा सी डबल ओ एच।
क्लियर है? तो ये जो रिएक्शंस होता है उसको कहते हैं कोल्बेज रिएक्शन। कोल्बेज रिएक्शंस में करते क्या है, जब phenol को हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड और NaOH के साथ हम लोग रिएक्शंस करवाते हैं और साथ ही साथ क्या कराते हैं, उसका हाइड्रोलाइसिस करवा देते हैं, तो हम लोग को क्या बन जाता है, सैलिसिलिक एसिड बन जाता है, जिसके नेमिंग रिएक्शंस को किस नाम से जानते हैं, कोल्बेज रिएक्शन। उसी प्रकार से जब हम लोग phenol को क्लोरोफॉर्म के साथ रिएक्शंस करवाते हैं तो हम लोग को बनता क्या है, सैलिसिल्डिहाइड बनता है। तो इस रिएक्शंस को क्या जानते हैं हम लोग, रैमर टैमन रिएक्शन। तो इतना ही हम लोग को phenol चैप्टर में पढ़ना था। अब हम लोग को लास्ट टॉपिक जो बचा है वो है ईथर। तो आज मैं ज़्यादा समय नहीं दे पाऊंगा यहाँ पे आप लोग को वीडियो के थ्रू, तो अब यहाँ पे लगातार हम लोग को वीडियो बनते रहेगा, तो ईथर का ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, उसको भी पंद्रह मिनट में हम खत्म कर देंगे, ठीक है। तो ईथर चैप्टर खत्म होने के साथ साथ तुरंत हम लोग एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड को स्टार्ट कर देंगे। आज हमें कहीं और भी जाना है, तो इसलिए सोचे कि आप लोग वेट कर रहे थे बहुत दिनों से कि सर आपका लेक्चर्स नहीं आ रहा है, तो क्यों ना आधा घंटा ही की वीडियो मिले जिससे हम लोग को पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये देख रहे हो कि आधा घंटा का चैप्टर, मतलब कि आधा घंटा का वीडियो में ही हम लोग पूरा phenol चैप्टर को कंप्लीट कर दिए। अब हम लोग को आधा घंटा या फिर पंद्रह मिनट का वीडियो आएगा, पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पंद्रह से बीस मिनट तक जाएगा। तो वहाँ से हम लोग ईथर चैप्टर को भी क्या कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद हम लोग को सिर्फ एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड, जो कि उसका भी दो लेक्चर्स लगेगा, उसके बाद अमीन चैप्टर खत्म, और एक लेक्चर आएगा बायोमोलिक्यूल का। उसके बाद electrochemistry साथ ही साथ हम खत्म कर देंगे, टेंशन मत लीजिए। तो आप लोग यहाँ पे लेक्चर्स जो फॉलो कर रहे हैं, जो पहले से नहीं पढ़े तो यहाँ पे फॉलो अप करना स्टार्ट कर दीजिए। बाकी जो लोग पढ़ गए, पढ़ लिए हैं तो उन लोग के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाया जा रहा है, साथ ही साथ आपका एनसीईआरटी बुक का रिएक्शंस करवाया जा रहा है, कन्वर्जन करवाया जा रहा है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे वो फिजिकल CHEMISTRY का हो, चाहे वो इनऑर्गेनिक CHEMISTRY हो, तो एनसीईआरटी को भी कवर कर रहे हैं। साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था दो हज़ार छह से लेकर के दो हज़ार तेईस तक, वो सारा कुछ हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो आपको जिस तरह का मटेरियल के यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, आप आइए हमारे साथ जुड़िए और यहाँ से उसका लाभ उठाइए, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।